आप देख रहे हैं public news, सच का पहरेदार।
2022 चुनाव के मद्देनजर सपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष किरणमय नंदा औरैया पहुंचे, जहां उन्होंने जनपद औरैया की तीनों विधानसभाओं का भ्रमण कर समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं और बूथ प्रभारियों समेत सेक्टर प्रभारियों के साथ बैठक ली। राष्ट्रीय उपाध्यक्ष किरणमय नंदा ने मीटिंग के दौरान पार्टी के जिला अध्यक्ष समेत सभी पदाधिकारियों के साथ आगामी 2022 में भारी बहुमत के साथ जीत की योजना को मूर्त रूप दिया।
हम लोग का एक संगठन समीक्षा बैठक शुरू हुआ 2022 चुनाव के लिए, मजबूत संगठन बनाना। कोई इस बार जो चुनाव है, इस बार चुनाव जनता का चुनाव है। जनता ये निर्णय ले लिया 2022 में जो विधानसभा चुनाव है, ये चुनाव में भाजपा को हटाएंगे, योगी आदित्यनाथ को भगाएंगे, समाजवादी पार्टी का सरकार बनाएंगे और दूसरी बार अखिलेश यादव को मुख्यमंत्री बनाएंगे। 5 साल भाजपा का कार्यकाल, 2022 में जो चुनाव हुआ था, जनता को धोखा देके, जुमलाबाजी करके, झूठ बोल के भाजपा सत्ता में आए थे। और 2017 में जब सत्ता में आया, उत्तर प्रदेश जनता के लिए जो वादा किया था उनका घोषणा चुनाव घोषणा पत्र में एक भी काम भाजपा का सरकार का समय नहीं हुआ। और जो काम का उद्घाटन दिखाया वो सब सपा का काम है। अखिलेश यादव जी जो काम किया, जो प्रोजेक्ट रिपोर्ट अखिलेश यादव तैयार करके गया, वही प्रोजेक्ट रिपोर्ट का काम शुरुआत किया, वही दिखाया। एक भी कोई काम चुनाव घोषणा पत्र में भाजपा का जो था 2017 में, एक भी काम भाजपा नहीं किया।
जनपद औरैया में सेक्टर प्रभारियों और बूथ प्रभारियों के साथ मीटिंग कर आगामी चुनाव में भारी बहुमत से जीत की योजना बनाई गई है। वहीं योगी सरकार पर निशाना साधते हुए बेरोजगारों, किसानों और व्यापारियों को छलने की बात कही गई। योगी सरकार ने महंगाई बढ़ाकर रोजगार नहीं दिया और वर्तमान में चारों तरफ भ्रष्टाचार फैलने का आरोप भी जड़ा। औरैया से योगेंद्र बपोरवाल की रिपोर्ट।